शालीन की बातों से टूटी सुम्बुल का सहारा बने कुछ तरह से शिव ठाक रहे जो यहां आपको पता ही है कि आजकल शिव और सुम्बुल काफी अच्छे दोस्त बन चुके हैं तो वहीं पर अब शिव जो है वो पूरी तरीके से सुम्बुल को सपोर्ट करते भी नजर आ रहे हैं लाइफ एट में देखा गया कि किस तरह से शालीन जो है वो सुबह सुबह चिलाते नजर आए और वो ये सब कुछ हुआ है टीना की वज़े से टीना सुबह सुबह ही काफी बवाल करती नजर आई खाने और बाखी चीजों को लेकर और घर में जो सामान फैला हुआ है उसे लेकर क्योंकि सुम्बुल की जूल्री जो है वो कमरे में फैली हुई थी जिसको लेकर वो काफी भला बुरा कहती नजर आई सुम्बुल को वो ये बोलते नजर आए कि वो इतना सारा कुछ करती है और आपने यहाँ पर सब कुछ फैला कर रखा हुआ है और ऐसे में मैं उनकी गलती नहीं दे सकता हूँ ये सारी बातें जो है वो सुम्बुल को बोलते नजर आए जिस पर सुम्बुल और भी जादा तूट जाती है और बहुत जादा रोती है हाला कि सुम्बुल का ये रोना जो है वो किसी को पसंद नहीं आ रहा जिस तरीके से शालीन से उन्हें दूरिया मेंटेन करनी है वो फिर से वो काम नहीं कर रही है और फिर से फैंस का गुस्सा जो है वो सुम्बुल पर भड़कने वाला है हाला कि पापा ने भी समझा दिया है और आज के अपिसोड में आप देखेंगे कि सुम्बूल अब क्या फैसला लेती है खेर इसी के साथ साथ लाइफ वीड में ये देखा गया कि सुम्बूल जो है वो बहुत परिशान नज़र आई इसी के साथ साथ लाइफ वीड में ये भी देखा गया कि शिव भी काफी बोलते नज़राय शालीन को और मुए कहतें नज़राय कि सारी गलती जो है वो सुनभूल की नहीं है और इस तरीके से नहीं कहना चाहिए जिस तरीके से टीना हरकते कर रही है यह चीज ठीक नहीं है जिसके बाद शालीन और शिव हैं उनके बी स्टोड़ा गहमा गहमी भी देखने को मिलती है और इसी के साथ साथ शिव जो है वो सुम्बुल के साथ आस पास नजराते हैं यहां पर सुम्बुल को गले लगा लेते हैं शिव और उन्हें सपोर्ट करते ह उन्हें समझाते हैं कि वो किसी बात को लेकर परिशान ना हो वो उनका पूरा सपोर्ट करेंगे और यह देखकर सुंबुल बहुत ही एमोशनल हो जाती है और बहुत जादा रोने लगती है और इसे देखकर यहां पर आप देख सकते हैं अब्दू भी है वो भी उनका दिल भ जा रहा है कि एक अच्छा सा बांड जो है वो सुंबुल और साथी साथ शिव के बीच देखरी को बिल रहा है यहां पर उन्हें गले लगा लिया है और गले लगा कर सपोर्ट करते नजर आए है उन्होंने साफ साफ शालीम को भी सुना दिया है कि कि किस तरीके से वो टीना इस तरह की बात कर सकते हैं तीना यहां पर फाल्टू फाल्टू बाते करती नजर आई बार बार वो हाईजीन को लेकर बात करती नजर आई यहां यहां पर वो सुंबुल के चदर साफ करने की बात कर रही है कि उनका चादर जो है वो गंदा पड़ा हुआ है और चादर वो साफ कर लें और साथी साथ यहां शालीन सुम्बल को कहते हैं कि इतनी वह जूली में है this यहां वह बबा पड़ा हुआ है आप खुद देखिए किस तरीभी की चीज़ें आप कर रही है और टीना भी तो वही चीज़ कह रही है तो यहां सुम्बुल जो है यह बोलते बोलते शालीन से रो पड़ती है कि हां मैं कर रही हूँ आप ऐसी बाते क्यूं कर रहे हूँ सुम्बुल और शिव की बड़ती नजदी क्यों को लेकर हमें कॉमें चर जरूर बतायेगा बिग बॉस की लेटेस्ट अबडेट के लिए फिल्मी बीट सब्सक्राइब करें और अगर ये विडियो आप फेस्बूक पर देखें तुमारे फेस्बूक पीच को फॉलो करें